तो हेलो दोस्तो क्या आपको पता है कि पुलीस की वर्दी का रंग जो है खाकी क्यों होता है दोस्तो ये बात जो है 99% लोगों को नहीं पता हुई कि पुलीस की वर्दी का रंग खाकी क्यों होता है कि पुलीस की वर्दी का रंग खाकी क्यों होता है इसके पीछे की कहानी क्या है और दोस्तो कहानी जानने के बाद आपके होस उर जाएंगे ओके तो दोस्तो आप इस वीडियो को आखरी तक देखी गए इसमें आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है तो आई दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं तो नमस्कार दोस्तों स्वागत अब से भी का अपने यूटूब चैनल एजूकेशन किलियर विजन पर तो आए जानते हैं कि पुलिस की वर्दी का रंग खाकी क्यों होता है तो दोस्तों देखिए इंदियन पुलिस यूनिफॉर्म कलर प्रोसेस देखिए दोस्तों कोलकत्ता को छोर कर लगबग पूरे भारत में पुलिस की वर्दी का रंग खाकी है अंग्रेजु ने यहां की पुलिस की वर्दी का कलर सफेद चुना था दरह असल इस सहर की जलवायू गरम है सुरज की गरमी का रिफ्लेक्शन जादा होने की वज़े सफेद रंग की वर्दी चुनी गई ताकि वर्दी पहनने के बाद गरमी का एसास ना हो भारते पुलिस की वर्दी देश की सान का परतीक है कहीं पी खाकी रंग दिखते ही दिमाग में पुलिस की छवी आ जाती है सन 147 के पहले भारती पुलिस की वर्दीकर रंग खाकी की जगे सफेद हुआ करता था सफेद रंग को सान्ती का संदेश देता है फिर ऐसी क्या जुरत परी की वर्दी का रंग बदलकर खाकी कर दिया गया इसके पीछे बरा ही रोचा किस्सा है जिसे परने के बाद या जिसे जानने के बाद आपकी खाकी रंग की पूरी कहानी को जान जाएंगे तो आईए जानते हैं कि पुलिस की वर्दी करंग खागी क्यों होता है भारत में जब बृतिस का सासन था उस समय भारते पुलिस की वर्दी करंग सफेद था सफेद कलर होने करन दिवती के दोरन वर्दी पर चाय धूल मित्ती या अन्य परकार के दागदब्बे लगने से वर की वर्दी रोजाना साफ करने होती थि करमचारी काफी तंग हो जाते थि जिसकी शिकायट पुलिस कर्म्यों को अकसर रहती थी युनिक होने दाई का इस्तेमल किया गया और वर्दी का रंग सफेद से खाकी कर दिया गया ओके तो आपको पता चल गया हुआ कि पुलिस की वर्दी का रंग खा की क्यों होता है आई हो आपको वीडियो पसंद आयो सो थैंक्स रोजिंग इस वीडियो